और अब बात करते हैं मौसम की मैदानी इलाकों में बारिश हो रही है तो पहाडों पर भारी बर्फबारी हो रही है आईए अब आपको दिखाते हैं तीन तस्वीरे यह तस्वीरे हैं हिमाचल की राजानी शिमला की जम्मू कश्मीर के रामबन की रास्ता के केंदर वैश्णों देगे धाम की इन तीनों ही जगह से बर्फबारी की तस्वीरे सामने आई हैं बेहत खुब्सूरत तस्वीरे आप देख सकते हैं जहां टूरिस्ट के चैरे के रहे हुए हैं तो वहां जो स्थानी लोग हैं उनके लिए काफी उनकी दिनचर्या को प्रभावित किया है इस बर्फबारी ने उनके लिए जो मुशीबते हैं वो बढ़ गई हैं हिमाचल में बर्फबारी जमुकश्मीर हिमपाथ और पहाडों पर हो रही इस बर्फबारी की तस्वीरे आप देख रहे हैं लाहॉल्सपिती, किनौर, कुलू, चमबा और शिम्बा जिलो में जम कर बर्फब पड़ रही है शिम्बा में सीजन का ये तीसरा हिमपाथ हुआ है जिसके चलते दो नाशनल हाइवे और एक 47 सड़के बंद हो गई है मौसन के बिगड़े रूप के चलते पहाड़ी लाकों में औरेंज अलर्ट जारी किया गया है अलाकि शिम्बा पहुँचे टूरिस्ट के चेहरे खिल गए तो अब दिखाते हैं जमू के राममन की तस्वीरे जहां कल दो पहर से बर्फबारी शिरू हो रही है देखे गुलमार्क और पहलगाम परिटरन स्थलो पर न्यूंतम तापमान शूने से नीचे दर्ज किया गया है ये कश्मीर से तस्वीरे भी सामने आई है जहां लगातार बर्फबारी हो रही है आपको बताते हैं कट्रा में हुई बर्फबारी से माता वैश्नो देवी का भवन सफेज चादर से धकावा नजर आया तस्वीर आपके सामने हर तरफ बर्फ नजर आ रही है ऐसे में मा के दर्शन के लेश्र धालू बर्फबारी का लुत्व भी उठा रहे है माता वैश्नो देवी के भवन पर अब तक तक तकरिवन आधा फीट बर्फ पड़ चुकी है वहीं भैरो घाती में एक फीट तक बर्फ पड़ी है शुकी है